इस वीडियो में आपको छत्तीसगढ़ के संभाग, जिले का निर्माण, उसकी जनसंख्या, उसके मध्य प्रांत की पूरी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, जिसे स्टेप बाय स्टेप मैं दूसरे वीडियो में भी कवर करूँगी, बट इसका शॉर्ट वर्जन ये होगा और इससे related part one, part two, part three की तरह यह आएगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हमको थोड़ा रिवाइंड करना पड़ेगा, 1861 में जाना पड़ेगा, ये बहुत पुरानी समय की बात है जब इसका गणना हुआ था। तो देखा गया कि भारत पहले कोई भी राज्य नहीं था, तो उसका मध्य बिंदु था मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र, जो 1861 में यह गणना हुई थी, जब हमारा भारत से एक राज्य बना था, जिसमें पार्टीशन के अनुसार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र तीन आकर एक राज्य बने थे, जो 1861 में हुआ था।
छत्तीसगढ़ का भूभाग इसका हिस्सा था, जिसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया। पहला था मध्य प्रदेश, दूसरा था छत्तीसगढ़ और तीसरा था महाराष्ट्र। महाराष्ट्र नागपुर का मुख्यालय था। सन अठारह में छत्तीसगढ़ संभाग की फिर से गणना हुई, जिसमें अठारह में चार संभाग हुए। पहला था नरबुद्धा, दूसरा था जगदलपुर, तीसरा था नागपुर और चौथा था छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ का मुख्यालय था रायपुर और जिसके बाद यह संभाग बना। छत्तीसगढ़ का भूभाग में मिलाकर रायपुर एवं संबलपुर को मिलाकर छत्तीसगढ़ को संभाग बनाया गया। 1906 में दुर्ग जिला का गठन हुआ और 1906 में बिलासपुर एवं रायपुर के बीच में दुर्ग का गठन किया गया। 1948 में सरगुजा, रायगढ़ एवं बस्तर सहित तीन नए राज्य का गठन हुआ, जो छत्तीसगढ़ में हुआ था। सन 1956 मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश एक हिस्सा बन गया। दूसरा, छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या छः थी, जिसमें पहला था सरगुजा, दूसरा था रायगढ़, तीसरा था बिलासपुर, चौथा था रायपुर और पांचवा था दुर्ग और छठवां था बस्तर। बिलासपुर संभाग के जिले बिलासपुर, सरगुजा, तीसरा है रायगढ़। चौथा, रायपुर संभाग के जिले रायपुर, दुर्ग और बस्तर। सन 1973 में राजनांदगांव जिले का स्थापना हुआ, जो 16 जनवरी सन 1973 में हुआ, जिसका जिला था दुर्ग। और रायपुर संभाग की रायपुर संभाग के जिले पहला था रायपुर, दूसरा था दुर्ग, तीसरा था बस्तर और चौथा था राजनांदगांव। सन 1971 में बस्तर संभाग का स्थापना हुआ। और दूसरा है छत्तीसगढ़ के संभाग की संख्या तीन थी, पहला था बिलासपुर, दूसरा था रायपुर और तीसरा था बस्तर। बिलासपुर में जिलों की संख्या सात थी, पहला था सरगुजा, दूसरा था रायगढ़, तीसरा था बिलासपुर, चौथा था रायपुर, पांचवा था दुर्ग और पांच और छठवां था राजनांदगांव और सातवां था रायपुर। इस तरीके के सात जिले की संख्या थी। सन 2000 में छत्तीसगढ़ की राज्य की गणना की गई, जो 1 नवंबर 2002 था, जिस जिसमें जिलों की संख्या 16 थी और संभागों की संख्या सम, जिसमें संभागों की संख्या तीन थी। पहला था रायपुर, दूसरा था बिलासपुर और तीसरा था बस्तर। सन 2008 में पुनः संभागों की गणना की गई, जिसमें अप्रैल 2008 को हुई है ये। दूसरा संभाग की संख्या कौन सी थी? पहला था रायपुर, दूसरा था बिलासपुर, तीसरा था बस्तर और चौथा था सरगुजा, जो नया संभाग बना हुआ था, जो अब चार पार्टीशन में डिवाइड हो गया था, जो बिलासपुर को काट कर एक नया राज्य बनाया गया था। सरगुजा संभाग की गणना 1 अप्रैल 2008 को हुई थी। 2012 में छत्तीसगढ़ राज्य में नौ नए जिले का निर्माण किया गया, जो ये हैं। 2014 में दुर्ग संभाग की स्थापना की गई। जनवरी 2014 में इसकी स्थापना की गई थी, जिसमें जिलों की संख्या 27 थी और संभागों की संख्या 5 थी। 2013 को रायपुर को दो भागों में बांट दिया गया और उसमें एक नया संभाग जोड़ा गया, जो था दुर्ग, जिसके कारण यह पांच संभाग में बांट दिया गया। और वो थे, पहला था सरगुजा, दूसरा था बिलासपुर, तीसरा था रायपुर, चौथा था दुर्ग और पांचवा था बस्तर। यह इस प्रकार से यह संभाग बनाया गया था 2013 को।